कर दी शुरू। Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो बेसिकली आज मैं आपको फ्लोर विजिट कराऊंगा Trehan luxury floor sector 71। तो बेसिकली ये लोकेशन आपकी जो है वो हो जाती है एग्जिस्टिंग Gurgaon, आप बोल सकते हैं एसपीआर से कनेक्ट रहने वाला है, आपका सुभाष चौक से भी कनेक्टिविटी है और आपके ये सोहना रोड से भी कनेक्टिविटी है। तो बेसिकली ये वेल कनेक्टेड आपका प्रोजेक्ट रहने वाला है। और अगर बात करूँ डेवलपर की तो Trehan मैंने आपको पहले बताया, Trehan ने काफ़ी सारी डेवलपमेंट की है ऑलरेडी भी, जैसे कि आपके sector 67 में अदानी के अंदर और सोहना में भी ये डेवलपमेंट कर रहे हैं। तो काफ़ी डेवलपमेंट इन्होंने की हुई है और यहाँ पे भी ये मैसिव एक डेवलपमेंट कर रहे हैं। अप्रॉक्स मान के चलो यहाँ की जो डेवलपमेंट है उसमें से 90% पार्ट तो Trehan ही कर रहा है। तो वन गुड अर्थ ये एक इनका प्रोजेक्ट है लगभग 11 एकड़ का, जिसमें आपकी डेवलपमेंट है 179 स्क्वायर यार्ड के प्लॉट, प्लॉट साइज रहने वाला है। दूसरा यहाँ पे आपको सारी एमिनिटीज़ मिलने वाली है, जैसे कि अभी मैं इसके पार्क में हूँ, ये इसका पार्क है। आप एम्पी थिएटर मेरे पीछे देख ही रहे हैं कि एम्पी थिएटर यहाँ पे बना चुके हैं, इसको सिट आउट और ये सारी चीज़ें यहाँ पे अभी है। और यहाँ पे आपको क्लब हाउस भी मिलेगा कि जिसमें आपकी सारी जो आउटडोर और इंडोर जो एक्टिविटीज़ और स्पोर्ट्स होते हैं वो सारी चीज़ आपको मिलने वाली हैं। ये जो आपका प्रोजेक्ट है ये बेसिकली गेटेड रहने वाला है, इसमें आपको पावर बैकअप, वाटर बैकअप, ये सारी चीज़ें आपको मिलने वाली है। तो एक बढ़िया सी लोकेशन अगर आप प्लान कर रहे हैं कि Gurgaon के बिल्कुल पास में मेट्रो स्टेशन से कनेक्टिविटी और आपका सुभाष चौक जो सोहना एलिवेटेड रोड है उससे कनेक्टिविटी, तो आप इस प्रोजेक्ट को कंसीडर कर सकते हैं। अगर आपने प्रोजेक्ट विजिट करना है तो आप मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। मैं आपको एक बार इसका सैम्पल फ्लैट दिखाता हूँ कि किस तरह से ये फ्लोर आपको मिलेगा और आपका जो बेसमेंट का पोर्शन है वो किस तरह से मिलता है। तो बेसिकली ये आपका स्टिल्ट प्लस फोर का कॉन्सेप्ट रहने वाला है। स्टिल्ट पे आपको पार्किंग मिलती है एंड बेसमेंट वाला जो पोर्शन है उसमें आपको वन थर्ड वन थर्ड बेसमेंट मिलता है। तो अगर आपने आपके हिसाब से आप यूनिट चूज़ कर सकते हैं कि आपने बेसमेंट के साथ लेनी है, विदाउट बेसमेंट लेनी है, विद टेरेस लेनी है, विदाउट टेरेस लेनी है, तो आप दोनों बेसमेंट और टेरेस के साथ भी ले सकते हैं और typical unit without basement and without terrace भी आप ले सकते हैं। तो गाइज़ एक बार चलते हैं सैम्पल फ्लैट की तरफ, देखते हैं कि अपने फ्लोर को। ये बेसिकली इसका बेसमेंट रहने वाला है। आप ये जो देख रहे हैं ये लिफ्ट रहेगी, एक कॉमन वॉशरूम मिलता है और ये हो जाती है आपकी स्टेयरकेस। तो अगर आप इस पूरे बेसमेंट को लेते हैं तो आपके लिए पर्सनल एक वॉशरूम हो जाता है, अदरवाइज़ ये तीनों के लिए इक्वल होता है। फिर यहाँ पे जो ये बेसमेंट के पार्ट्स हैं ये तीन पार्ट्स में डिवाइड किए हुए हैं। ये ऑप्शनल चीज़ है कि आपने वन थर्ड लेना है, हाफ लेना है या फिर आपने पूरा लेना है, तो ये ऑप्शनल चीज़ है। तो बेसिकली यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये दो हो जाते हैं, एक पार्ट इधर एक पार्ट इधर, तो ये दोनों सेम है, आइडेंटिकल।
इनमें आप देख रहे हैं कि कितना बड़ा है कि एक किंग साइज़ का बेड पड़ा है और आपका कितना सारा एरिया बच रहा है कि इवन यहाँ पे अपनी स्टडी टेबल या फिर अपना हिसाब से कुछ भी बना सकते हैं। अगर आपने अपना सर्वेंट भी रखना है तो आप पीछे की तरफ एक सर्वेंट रख के यहाँ पे स्टोर या फिर अपना कुछ भी बना सकते हैं। तो गाइज मैंने जो आपको बता रहा था कि ये थ्री बी एच के और इतने बढ़िया साइज़ के साथ आपको फ्लोर मिल रहा है, आपको बेसमेंट में एरिया मिल रहा है, बेसमेंट में वेट पॉइंट भी आपको मिल रहा है, फिर आप अपने हिसाब से इसको यूज़ भी कर सकते हैं। तो गाइज एक कंप्लीट पैकेज मिलता है यहाँ पे। Trehan आपको बहुत ही बढ़िया चीज़ दे रहा है कि आपकी सनलाइट आती है, वो कोई दिक्कत नहीं आएगी। जो बेसमेंट में हमेशा स्मेल वाली प्रॉब्लम रहती है वो यहाँ पे नहीं आएगी। तो आप अगर इस तरह की चीज़ इवन आप फोर बी एच के भी प्लान कर रहे हैं तो आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। प्राइसिंग बहुत अच्छी लगी है बिल्डर ने यहाँ पे कुछ डिस्काउंट ऑफर करता है बिल्डर अभी थर्टी ऑफ सितंबर तक, जो कि अभी के लिए फिर उनको बिल्डर विड्रॉ कर लेता है। तो आप प्लान करना चाहें विजिट तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैंने अपना नंबर दिया हुआ है। Thank you guys. ठीक है, तो गाइस मैं आ चुका हूँ अभी अपने फ्लोर पे। तो बेसिकली यहाँ पे भी सेम कॉन्सेप्ट है कि एक जो प्लॉट, जो बेसिकली दो प्लॉट्स हैं उनको कंबाइन करके बना रखा है, तो आपको दो लिफ्ट मिल जाती है और ये आपका स्टेयर केस हो जाता है। फिर ये हो जाता है आपकी एंट्री। एंट्री की आप देखोगे कि जो वेट है वो आपकी जो मेन गेट की वेट है वो अच्छी है। ऐसा नहीं है दीनदयाल वाले floors वाली वो तीन फीट की जो एंट्रेंस होती है लगभग साढ़े तीन के आसपास की एंट्रेंस बनती है। फिर मैं आ जाता हूँ आपके लिविंग और डाइनिंग में। तो लिविंग डाइनिंग का स्पेस तो है ही अच्छा, इवन इसका जो शेप है वो बहुत अच्छा है कि आपका रेक्टेंगुलर शेप शेप का ये आपका कहीं पे एल शेप में कहीं पे यू शेप में ये होता है, बट यहाँ पे आपका रेक्टेंगुलर शेप है, तो ये एक बढ़िया इसका प्लस पॉइंट हो जाता है। फिर इसका जो लेआउट है कि अब तक मैं कितने भी दीनदयाल वाले फ्लोर दिखाऊंगा आपको, लेकिन जो इसका लेआउट है ना ये इनका बेस्ट पार्ट होता है, क्योंकि आप कितने भी फ्लोर देखो इस तरह का इतना स्पेशियस दीनदयाल में नहीं मिलता है। तो बेसिकली ये हो जाती है आपकी किचन, और किचन में आपको upper cabinet, lower cabinet, chimney, hob, ये सारी चीज़ें बिल्डर आपको करा के देता है। यहाँ पर आपको पेंट्री भी बिल्डर बना के देगा। फिर आपकी अगर बात आती है एफिशिएंसी की, तो बेसिकली ये देखो कि आपकी जो एक ये आप अपना डिश वॉशर यहाँ पे इंस्टॉल करा सकते हैं। अभी यहाँ पे ये सिंक बना के दी जा रही है, तो बेसिकली आप यहाँ से इसको हटा के इस तरह से अपनी किचन को थोड़ी और लेंथी बना सकते हैं। तो गाइज ये हो जाती है आपकी किचन। अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट बेडरूम की तरफ, जो कि आपकी किचन के बिल्कुल पास में रहने वाला है और विद अटैच वॉशरूम और आपकी बालकनी के साथ रहता है। यहाँ पे आपको वार्डरोब भी बिल्डर बना के दे रहा है। अब ये देखो कि इसका पहला तो साइज, साइज के साथ अटैच वॉशरूम, और दूसरा क्या है कि सबसे बढ़िया चीज़ इसमें आपको वार्डरोब बिल्डर यहाँ पे इंस्टॉल करके देता है, तो ये एक प्लस पॉइंट हो जाता है। आप देखोगे कि ये हो जाती है आपकी वार्डरोब्स, तो काफ़ी अच्छा स्पेस निकल के आता है। आपकी ग्लास पार्टीशन और ये सारी चीज़ें बिल्डर यहाँ पे करा के देता है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे सैनिटरी फिटिंग्स की, तो वो जैगवार की रहने वाली है और आपको वुडन फिनिश की ये टाइल्स हैं जो ये बिल्डर यहाँ पे करा के देता है।
तो जो ये floors मैं आपको दिखा रहा हूँ, builder floors में आप कहीं भी कुछ भी प्लान कर कर रहे हैं तो कंस्ट्रक्शन क्वालिटी आपके जहन में होती है कि कंस्ट्रक्ट कैसी की हुई है बिल्डर ने, पता नहीं डेवलपर ने अंदर क्या चीज़ लगाई हुई है। तो यहाँ पे अगर आपने कुछ भी चीज़ पता करनी है तो आप आके वो चीज़ देख सकते हैं कि किस तरह की क्वालिटी है। कंस्ट्रक्शन क्वालिटी इनकी प्रायोरिटी होती है, इन्होंने पहले बहुत डेवलपमेंट की हुई है, तो आप कहीं भी देख सकते हैं कि इनकी क्वालिटी में कोई इशू नहीं होता है। फिर गाइज मैं आ गया हूँ अपने सेकंड बेडरूम की तरफ। यहाँ पे भी आपको आपका बेडरूम मिलता है, अटैच वॉशरूम मिलता है, आपके वार्डरोब्स मिले हुए हैं और दूसरा आपको मिलते हैं ये एक छोटा सा वर्किंग स्टेशन। तो ये आपका वर्क फ्रॉम होम इस तरह की चीज़ों के लिए ये बढ़िया चीज़ हो जाती है। ये बेसिकली आपका जो रूम है ये भी आपकी बैक बालकनी से कनेक्ट है और वॉशरूम और वार्डरोब आपको मैंने दिखाई दी है। तो बेसिकली ये भी मैं आपको टू बी एच के दिखा चुका हूँ। फिर आ जाते हैं अपने थर्ड बेडरूम की तरफ। तो ये आपका जो साइज़ देख रहे हो कि एक तो साइज़ इतना बढ़िया, ऊपर से वार्डरोब्स इतनी सारी दी हुई है कि बढ़िया डिसेंट साइज़ के साथ वार्डरोब्स और अटैच वॉशरूम। तो ये एक बढ़िया थ्री बी एच के के अगर मैं कहीं पे देखूँ कि 220 गज का भी अगर कहीं फ्लोर देखोगे ना हुडा में, तो उसमें इतना एरिया निकल के आएगा आपका जितना यहाँ पे यहाँ पे मिलता है। ये भी आपकी बैक बालकनी से कनेक्ट है। तो तीन कमरे हैं, तीनों आपके बालकनी से अटैच होते हैं और आपके तीनों में ही वॉशरूम है, तीनों में ही वार्डरोब है। तो ये तो हो गया आपका फ्लोर। अब मैं आपको एक बार दिखाऊंगा इसका जो आपका बेसमेंट वाला स्पेस है कि वो आपको कैसे कैसे मिलता है। तो वो चलने के लिए देखते हैं एक बार बेसमेंट की तरफ।